तो यदि आप c या C++ language की प्रैक्टिस करना चाहते हो, आप प्रोग्राम को लिखना चाहते हो, तो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा सबसे पहले एक IDE, यानी कि एक वीडियो एडिटर आपको डाउनलोड करना पड़ेगा जिसके अंदर आप कोड अच्छे से लिख सकते हो और आपको वहाँ पे सिंप्लिसिटी भी हो जाती है कोड लिखते वक्त। तो इसी के लिए हम वो IDE को आज डाउनलोड करेंगे और देखेंगे किस तरह से आप उसमें एक प्रोग्राम लिख सकते हो। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, बहुत सारे बच्चे visual studio code use करते हैं c या C++ की प्रोग्रामिंग करने के लिए। ये भी होता है, लेकिन इसके लिए आपको एक एक्सटेंशन डाउनलोड करना पड़ता है और उसे पाथ में ऐड करना पड़ता है, तो वो थोड़ा दिक्कत हो जाती है आप सभी के लिए। लेकिन हम इसको डाउनलोड ना करते हुए यहाँ पे डाउनलोड करेंगे visual studio. ये दोनों भी माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से ही है। ये visual studio कोड है, ये visual studio है सिर्फ, ये IDE है, कोड एडिटर है as you develop an app center के लिए। तो यहाँ पे इसको हम डाउनलोड करेंगे। तो डाउनलोड करने के लिए आप नीचे आओगे, यहाँ पे देखिए download visual studio 2019, तो इस पर क्लिक करोगे आप। तो यहाँ पे 64 बीट के लिए आपको डाउनलोड कर लेना है जो भी आपका लैपटॉप होगा। तो यहाँ पे कम्युनिटी आपको डाउनलोड करना है, प्रोफेशनल मत डाउनलोड करना, कम्युनिटी डाउनलोड कर लेना। और ये डाउनलोड हो जाने के बाद आपको इसे Install कर लेना है। सिंपली नेक्स्ट करना है आपको। और यदि वो पूछता है कि डेस्कटॉप पे आपको चाहिए क्या ये आइकन, तो यस पे क्लिक कर देना, एग्री कर देना और उसके बाद में आप ये डाउनलोड कर लीजिए, अच्छे से Install कर लीजिए। इसे डाउनलोड बिल्कुल भी मत करिए अभी के लिए, क्योंकि ये वेब डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छा है। लेकिन c, C++ के लिए मैं रेफर करूंगा ये visual studio 2019। तो इसको डाउनलोड करिए। अब इसमें किस तरह से आपको प्रोग्राम को रन करना है और किस तरह से आपको एक प्रोग्राम लिखना है, तो उसकी बात कर लेते। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे डाउनलोड कर लिया था ऑलरेडी। यहाँ पे मैं इसे ओपन करके इस तरह से आपको दिखाई देगा। ओपन होने के पहले कुछ बॉक्स आएंगे आपके सामने जिसके ऊपर कुछ एनिमेशन रहेगा और ये इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने बहुत सारे प्रोग्राम किए हैं, तो इसी के लिए ये इस तरह से दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको simply create a new project पे क्लिक करना है। यहाँ पे कंसोल ऐप पे आपको क्लिक करना है, नेक्स्ट करना है, बाकी इस पे क्लिक मत करिएगा। कंसोल ऐप पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आप फर्स्ट प्रोग्राम ऐसे कुछ भी आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। तो प्रोग्राम वन, तो इस तरह से मैंने यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए, तो आपके सामने आपका ये कोड ओपन हो जाएगा। तो visual studio ओपन होने के बाद आपको इसके अंदर प्रोग्राम लिखना है, तो थोड़ा ये टाइम लेता है लेकिन हो जाता है। तो अभी देखिए आपके सामने सारी इंस्ट्रक्शन सब आ जाएगा कि किस तरह से वो प्रोग्राम को रन करना है, सब वही बताएगा आपको। लेकिन इस वीडियो में मैं भी आपको ये बता देता हूँ। तो यहाँ पे अभी ये ओपन हो रहा है, थोड़ा सा टाइम ले रहा है यहाँ पे, अब हो जाएगा ये ओपन और आपके सामने एक फाइल दे देगा। तो देखिए इस तरह से हमारे सामने ये फाइल आ चुकी है और यहाँ पे आपको बताता है ये कि किस तरह से आपको प्रोग्राम को रन करना है। सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दे देगा। कंट्रोल एफ फाइव से हम रन कर सकते हैं और डिबग करने के लिए आपको सिर्फ एफ फाइव दबाना है। डिबग करने के लिए सिर्फ एफ फाइव करना है और रन करने के लिए आपको कंट्रोल एफ फाइव दबाना है। यहाँ पे हम डिबग पे क्लिक करेंगे तो इसमें देखिए स्टार्ट डीबगिंग के लिए एफ आई दबाइए और start without debugging, without debugging के लिए आप कंट्रोल एफ आई दबा दीजिए, आपका प्रोग्राम यहाँ पे रन हो जाएगा। उसके लिए सबसे पहले आपको प्रोग्राम लिखना होगा। तो हम यहाँ पे हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये सी प्लस प्लस का प्रोग्राम है, आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, सी में भी लिख सकते हो। तो इसी के लिए क्या करेंगे हम यहाँ पे प्रिंट एफ का यूज़ करेंगे, इन्होंने सी आउट का यूज़ किया था। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे प्रिंट एफ और उसमें क्या करेंगे हम हेलो वर्ल्ड। तो यहाँ पे इस तरह से आपको प्रोग्राम लिख देना है। और यहाँ पे रन करने के लिए मैं क्या करूँगा, कंट्रोल एफ आई दबा दूंगा या फिर मैं डीबग पे क्लिक करूंगा और स्टार्ट विदाउट डीबगिंग पे क्लिक कर दूंगा। अब आपके सामने आपका प्रोग्राम रन होता हुआ यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। नीचे देखिए यहाँ पे आपका प्रोग्राम प्रोसीड हो रहा है, पूरा तरह से तैयार हो चुका है अब सक्सीड। और देखिए आपके सामने इस तरह का कंसोल आ जाएगा और इसके ऊपर आपको हेलो वर्ल्ड दिखाई दे रहा है। तो आप समझ जाइए कि आपका प्रोग्राम यहाँ पे रन हो चुका है और इस तरह से आपको सी या सी प्लस प्लस की प्रोग्रामिंग करना है। तो यही था आज की इस वीडियो के लिए। इस तरह से आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करके प्रोग्रामिंग कर सकते हो। मिलता हूँ अगली वीडियो में। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।